साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जिसके बारे में आम किसान बिल्कुल सोचते नहीं हैं, बात नहीं करते और वो बहुत ज़रूरी है हमारी खेती में, क्योंकि अगर हम परागण के बारे में नहीं जानते या परागण के समय को हम नहीं पहचानते या परागण के समय हम कोई भी ऐसा काम नहीं करते हैं जिसके ज़रिए से परागण की क्रिया अच्छी हो और हमारे फूल और फल ज़्यादा अच्छे से बने, तो हमारी फसल में उत्पादन ज़रूर कम होगा, क्योंकि परागण की क्रिया हमारी फूल को फल में कन्वर्ट करने की सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया होती है। और इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे, जिसमें कि सबसे पहला पॉइंट है कि परागण के समय स्प्रे खतरनाक होती है, ऐसा क्यों होता है। दूसरा पॉइंट है कि परागण के समय स्प्रे करते समय हमें क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। तीसरा पॉइंट है कि परागण के समय वर्षा होने पर बालियाँ खाली रह जाती हैं, सूख जाती हैं, सफ़ेद हो जाती हैं या काली हो जाती हैं, ऐसा क्यों होता है। जैसा कि अभी पिछले बार जो बारिश हुई थी उसमें देखने को मिला था, या जिन फसलों में अभी भी परागण की क्रिया हो रही है, आजकल में जो बारिश हो रही है, इससे भी उसमें नुकसान देखने को जरूर मिलेगा। साथियों चौथा पॉइंट है यहाँ पर कि धान की फसल में परागण ठीक से हो उसके लिए हमें क्या उपाय करने चाहिए। ठीक है, तो इन टॉपिक्स पर बात करेंगे। ये सभी बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, अगर इनको आप समझ पाओगे तो आप अपनी फसल का उत्पादन जरूर बढ़ा सकते हो। सबसे पहला पॉइंट है कि परागण के समय स्प्रे खतरनाक होती है, ऐसा क्यों? तो देखिए, सबसे पहले तो हमें परागण को समझना होगा कि परागण होता क्या है। हमने सुना है कि परागण परागण, लेकिन परागण होता क्या है इसके बारे में बात करते हैं। तो साथियों परागण एक ऐसी जैविक प्रक्रिया है जिसके बिना फल का बनना लगभग असंभव है। ठीक है, यह प्रक्रिया पराग को फूल की नर संरचना को मादा भागों तक पहुंचाने की प्रक्रिया होती है। ठीक है, अगला पॉइंट है कि इस प्रक्रिया के दौरान अगर हम स्प्रे कर देते हैं तो फूल दानों से छिटक कर अलग होकर गिर जाते हैं और दानों की परागण की प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाती। इसी वजह से दाने खाली रह जाते हैं, ज़्यादातर काले भी पड़ जाते हैं और बालियां सफ़ेद भी हो जाती हैं। खासकर दानियाँ जो दाने हैं वो भी सफ़ेद हो जाते हैं और बालियों में कोई कमी ना होने के बावजूद या पौधे में कोई कमी ना होने के बावजूद भी दाना हमारा खाली रह जाता है या सफ़ेद हो जाता है या दाना काला पड़ जाता है। ठीक है, ये सभी काम इसी प्रक्रिया के तहत होते हैं। और खासकर जो दूसरा पॉइंट है यहाँ पर आप समझें कि परागण के समय स्प्रे करते समय हमें क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ठीक है, तो इसमें बालियों को जब फूल बनने लगे उस अवस्था में स्प्रे ना करें। जब बालियों पर फूल बन रहा हो तो एक तो उस अवस्था में स्प्रे ना करें। दूसरा, अगर मजबूरी बस करना भी पड़े तो दोपहर के 12 बजे के बाद में स्प्रे हमें करना चाहिए, क्योंकि परागण का समय जब धूप चढ़ रही होती है उस समय पर ये परागण की प्रक्रिया फूल की होती है और उस समय पर हमें स्प्रे करके अपनी फसल को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। 12 बजे के बाद में आप अगर स्प्रे करेंगे तो आपको इसमें दिक्कत ज़्यादा नहीं देखने को मिलेगी। और सीधे बालियों पर प्रेशर बिल्कुल भी ना डालें, ठीक है। जो हमारी नोजिल का प्रेशर होता है उसे सीधे बालियों पर बिल्कुल भी ना करें। बहुत से किसान कहते हैं इस पर तीतली बैठ रही है तो उसे उड़ाना है, नहीं, आप स्प्रे करो ऊपर, करीब दो फीट ऊपर या डेढ़ फीट ऊपर अपने फुहारे को लेकर चलो और ऊपर से पानी को बालियों पर गिरने दो, ठीक है। और खासकर परागण के समय अगर वर्षा हो रही हो तो बालियाँ खाली रह जाती हैं, बालियाँ सूख जाती हैं, सफ़ेद हो जाती हैं, पौधा स्वस्थ होता है लेकिन दाने सफ़ेद हो जाते हैं, खाली हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? आपने देखा भी होगा लास्ट टाइम जब वर्षा हुई थी तो उसमें काफ़ी सारी बालियाँ सूखी, या अगर जिन पौधों में सूढ़ी नहीं भी थी उन पौधों में भी सूखी बालियाँ निकली, ऐसा क्या था? तो परागण के समय पर जब वर्षा होती है तो फूल हमारे दाने के ऊपर बिल्कुल उसका रक्षक बन के बैठा हुआ होता है, और जब वर्षा होती है तो फूल नीचे गिर जाता है और बालियों में पानी सीधे भर जाता है, और सीधे पानी भरने की वजह से जिसमें जिसके कारण उसमें दूध नहीं बन पाता और वो खाली ही रह जाती हैं। आपने देखा होगा कि जो बालियां इस टाइप की चटक जाती हैं, सूखती हैं, सफ़ेद होती हैं, वो ऊपर से बिल्कुल मुंह उनके फटे हुए होते हैं और उनमें पानी भर जाता है, ठीक है। अगला पॉइंट है कि ये जो पानी भर जाता है उसी के कारण यहाँ पर वर्षा की वजह से दाने हमारे सफ़ेद रह जाते हैं, काले भी पड़ जाते हैं और बहुत सी बालियाँ सूख भी जाती हैं, ठीक है। उदाहरण के तौर पर अगर बहुत सारे किसान साथी यहाँ पर आर्ग्यूमेंट भी कर सकते हैं कि ऐसा नहीं होता या जो भी है, तो आपने देखा भी होगा कि जिन बालियों में दूध बन चुका होता है या जिन दानों में दूध बन चुका होता है वो दाने खाली नहीं रहते, उनमें दूध जो है बनने के बाद में वो दाना हमारा स्वस्थ और अच्छा पकने लगता है, ठीक है। तो आप इस बात को ऐसे भी समझ सकते हो। अगला पॉइंट है यहाँ पर कि धान की फसल में परागण ठीक से हो उसके लिए हमें क्या उपाय करने चाहिए। तो देखिए, परागण ठीक करने के लिए हमारे पास में सबसे अच्छा प्रोडक्ट होता है boron. boron को अक्सर फूल से फल बनने की स्टेज में सबसे मजबूत प्रोडक्ट माना जाता है। अगर हमारे पौधे में boron सही समय पर लगा हुआ है, अगर बालियां बनने के चार से पाँच दिन पहले या आठ दिन पहले हमने boron का उपयोग कर दिया है अपनी खेती में, तो boron हमारे फूल को परागण करने में बहुत सहायक सिद्ध होता है। उस अवस्था में boron हमारे फूल को तेज़ी से सुखाने का काम और परागण की क्रिया को पूरा करने का काम बहुत अच्छे से करता है, जिससे कि दाना बनना और दाने का भरना और दाने में चमक लाने का काम भी boron करता है। जीरो जीरो पचास भी इसमें बहुत बड़ा रोल निभाता है, जैसे कि npk है। npk क्या करता है? npk ज़ीरो ज़ीरो पचास पौधे को अपनी आयु पूरी करने में बहुत मदद करता है। और दूसरा सबसे मुख्य जो काम होता है कि अगर मौसम में बदलाव हो रहा है तो मौसम के बदलाव को झेलने की जो क्षमता होती है वो दाने के अंदर या पौधे के अंदर विकसित करता है जीरो जीरो पचास। अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो रहा हो तो पौधे को टेम्परेचर से बचाने का काम भी जीरो जीरो पचास करता है, ठीक है। तो अगर मौसम का अनुकूल प्रतिकूल होना भी यहाँ पर शुरू हो जाए तो उस अवस्था में ज़ीरो ज़ीरो पचास हमारे दाने को पूरी तरह से परागण करने देता है और उसकी वजह से हमारे दाने में चमक भी अच्छी रहती है और दाना भरता भी पूरा है, ठीक है, और उसमें वजन भी अच्छा निकलता है। तो साथियों ज़ीरो ज़ीरो पचास और boron का जो कॉम्बिनेशन है वो इसलिए भी लाभदायक होता है। आपने देखा होगा कि जब फूल बनने लगते हैं तो मधुमक्खी बहुत अब फूल के आसपास से रस चूसती हैं फूलों का, ठीक है। ये मधुमक्खी की जो प्रक्रिया होती है ये भी परागण में बहुत लाभदायक होती है। इससे भी बहुत हद तक हमारे फूल को फल में कन्वर्ट करने में मदद मिलती है बहुत बड़े स्केल पर, ठीक है। तो साथियों ये परागण की क्रिया थी जिसमें अगर हम सही समय पर चीज़ों को समझकर और सही समय पर उसे आ, सही पोषक तत्व देंगे तो उससे उसको ज़रूर लाभ होगा और हमारे फल, हमारे दाने जो हैं वो मजबूत होंगे, चमकदार होंगे, लंबे होंगे और इस प्रक्रिया के तहत ही हमारे दाने बनते हैं। इस बात को हमें समझना चाहिए और इस पर हमें विचार ज़रूर करना चाहिए। साथियों आशा करता हूँ ये जानकारी आपको ठीक लगी होगी। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट में ज़रूर पूछना और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।